Chapter number 6 rural administration, अध्याय 6 गाँव का प्रशासन, ग्रामीण प्रशासन। हम वोट देते हैं, सरकार बनाते हैं। इसके अलावा जब सरकार बन जाती है तो बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, सरकारी मशीनरी होती है जो काम करती है। उसकी जरूरत क्यों पड़ती है? 6 लाख से ज्यादा हिंदुस्तान में गाँव है, 6 लाख। 28 स्टेट्स है हमारे पास, हर एक स्टेट में बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट हैं, उन डिस्ट्रिक्ट्स में बहुत सारे वार्ड्स हैं, उन वार्ड्स में आप बहुत सारे लोग रहते हैं, यानी हिंदुस्तान में बहुत सारे लोग रहते हैं। और खास तौर पे हमारा जो देश है वो गांवों का देश है, 6 लाख से ज्यादा गाँव, शहर भी हैं, लेकिन यहाँ हम गाँव की बात इसलिए कर रहे हैं कि जब भी कोई एक इंसान वो अपना कमाएगा खाएगा, लेकिन उसको अगर पानी चाहिए, वाटर, उसको चाहिए इलेक्ट्रिसिटी, उसको चाहिए रोड, तो इलेक्ट्रिसिटी तो वो खुद नहीं पैदा कर सकता, ना रोड वो खुद बना सकता है। इन सब के लिए सरकार के ऊपर उसे डिपेंड करना पड़ता है। और सरकारी व्यवस्था, सरकारी मशीनरी में इसकी व्यवस्था कैसे होती है? मान लीजिए इनके पास एक जमीन है, ये जमीन इनकी है, कितनी है, इसका माप क्या है, इसमें क्या उगाया गया है, ये कैसे पता चलेगा? कोई इस पे अतिक्रमण करता है, कोई कहता है ये मेरी जमीन है, कोई कहता है ये मेरी जमीन है, तब कैसे इनके विवादों का निपटारा होगा? तो जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं, भूमि के जो रिकॉर्ड हैं, वो कौन रखता है? अब इसके लिए भी कोई सरकारी व्यवस्था चाहिए, यानी कोई मशीनरी चाहिए। तो हम क्या करेंगे कि दो व्यवस्थाएँ या कहें दो हम प्रशासनिक अधिकारी देखेंगे। एक हम देखने वाले हैं पुलिस अधिकारी, एसएचओ जिसको हम कहेंगे, और दूसरे होंगे हमारे पटवारी। ये एग्जाम्पल के तौर पे लेंगे और देखेंगे कि ये किस तरीके से हमारी समस्याओं का निदान करते हैं या ये किस लिए होते हैं, इनका रोल क्या है। कहानी शुरू हो रही है, अमरपुर गाँव है। अमरपुर गाँव में एक साहब रहते हैं जिनका नाम है मोहन और दूसरे साहब हैं रघु। मोहन एक खेतीहर मजदूर हैं, उनके पास एक छोटी सी जमीन है जिस पे वो उगाते हैं चीजों को और अपना भरण पोषण करते हैं। अब इनकी जमीन के साथ लगी हुई जमीन, ये मोहन साहब के साथ लगी हुई जमीन रघु की है। रघु और मोहन यानी कि बाउंड्री शेयर करते हैं, जैसे ये ये मोहन की जमीन हो गई, ये रघु की जमीन हो गई। एक सुबह मोहन जब उठते हैं सो के, तो ये देखते हैं कि ये जो मेरी मेड़ है, अच्छा गांव में क्या होता है, जो जमीनों का बंटवारा ऐसा नहीं होता कोई बाड़ लगा दी जाती है या कोई बाउंड्री बना दी जाती है, ये आपसदारी की बात है। तो यहां पर एक छोटा सा मिट्टी से उसको उठा दिया जाता है, इसको मेड़ कहते हैं, बंड कहते हैं। क्या कहते हैं? बंड या मेड़ कहते हैं। अब मोहन एक बार उठता है सुबह तो देखता है कि ये जो बंड है वो यहां बना दिया गया है, ये खिसका दिया गया है। रघु ने इसको खिसका दिया है और रघु ने अपनी जमीन बढ़ा ली है। अब मोहन को तो पता है उसकी जमीन कितनी है, वो देखता है कि यार ये तो गलत हो गया है। तो मोहन को आता है थोड़ा गुस्सा, लेकिन छोटा सा दिल में एक डर भी है। डर किस बात का? डर इस बात का कि रघु एक तो दबंग है और साथ में रघु के अंकल ये इस अमरपुर गांव के सरपंच भी हैं, सरपंच। लेकिन फिर भी क्योंकि जमीन का मामला है और ये इसकी रोजी रोटी है मोहन साहब की, वो जाते हैं रघु के पास हिम्मत जुटा के और वो उनको कॉन्फ्रंट करते हैं। वो उनसे कहते हैं कि आपने यह गलत किया, मेरी जमीन आप वापस कर दीजिए। रघु कहता है मैंने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं। बात बढ़ते बढ़ते कहासुनी से लड़ाई पे आ जाती है। रघु क्या करते हैं, एक मजदूर को, एक लेबर को बुलाते हैं और रघु और लेबर मिलके, ये दोनों मिलके मोहन की पिटाई कर देते हैं, अच्छी खासी पिटाई करते हैं। अब ये सब जो हो हल्ला सुन के आसपास के जो पड़ोसी हैं वो आ जाते हैं और वो देखते हैं कि रघु और लेबर, रघु का लेबर ये मोहन को पीट रहे हैं, वो मोहन को बचाते हैं। वो ये देखते हैं कि मोहन बुरी तरीके से हाथों और सर पे उसे चोट आई है। उसकी तीमारदारी करते हैं, थोड़ा उसको फर्स्ट एड देते हैं और फिर जब ये चीजें देखते हैं तो मोहन को उसका एक दोस्त है जो पोस्ट ऑफिस में काम करता है वहीं के गांव के, और वो इसे राय देता है कि देखो आपके साथ अन्याय हुआ है, आपको जाना चाहिए पुलिस स्टेशन। मोहन को कहता है आपको जाना चाहिए पुलिस स्टेशन। तो अब बहुत सारे, क्योंकि आसपास नेबर्स जो थे जिन्होंने इनको बचाया, उनकी अलग-अलग राय थी। कई कहते हैं वो जाने का कोई फायदा नहीं है, रघु की पहुंच ऊपर तक है, रघु इस केस को दबा देगा, पैसे की बर्बादी है। लेकिन मोहन सोच विचार करता है और बाद में सब जो मोहन के साथी हैं वो डिसाइड करते हैं फाइनली कि भाई अब हमें ऐसा करना है कि हमें पुलिस स्टेशन जा, जाना है और ये जो इंसिडेंट हुआ है, ये जो गलत काम हुआ है, इसके, इसके लिए न्याय पाना है।
तो ये पुलिस स्टेशन जाते हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि जो पुलिस स्टेशन होता है, मान लीजिए ये एक गांव है, छोटा गांव है तो दो गांव हो जाएंगे। इनके लिए एक थाना या पुलिस स्टेशन होता है। ये एक बिल्डिंग होती है जिसमें पुलिस के लोग रहते हैं, पुलिस भी ये सरकारी लोग होते हैं और इनका काम ये होता है कि अगर कोई चोरी हो गई, कोई बर्गलरी हो गई, थेफ्ट हो गया, एक्सीडेंट हो गया, इंजरी हो गई, फाइट हो गई, लड़ाई झगड़ा, दीवानी फौजदारी कोई भी मामला हो, सबसे पहले पुलिस को जाके आपको बताना पड़ता है और उनसे मदद मांगनी पड़ती है। पुलिस का ये काम है कि क्योंकि वो गवर्नमेंट सर्वेंट है, यानी पब्लिक सर्वेंट है, आपके सर्वेंट है, तो वो आपकी पूरी भरी पूरी मदद करेंगे। तो हर एक थाना क्षेत्र में या एक गांव आता है या एक से अधिक भी गांव आ सकते हैं। तो चूंकि अमरापुर गांव का जो थाना था उसमें मोहन पहुंचते हैं अपने साथियों के साथ। मोहन जाके एसएचओ, एसएचओ है यानी कि स्टेशन हाउस ऑफिसर, यहां के अधिकारी पदाधिकारी हैं, उनके पास जाते हैं और मोहन बताते हैं कि साहब मेरे साथ ये ये हुआ, रघु ने एक तो मेरी जमीन हथियाई और साथ में मेरे साथ मारपीट की, ये मारपीट के निशान हैं आपके सामने। अमूमन जो हिंदुस्तान में देखा जाता है, पुलिस का रवैया गरीबों के प्रति ज्यादा अच्छा नहीं है, ऐसी ऐसी मान्यता है। तो एसएचओ बड़ी ही बदतमीजी से मोहन के साथ बात करते हैं और वो ये कहते हैं कि आपके जैसे या तुम्हारे जैसे इस तरीके के छोटे मोटे मामलों को इन्वेस्टिगेट करने के लिए, इनको लिखने के लिए मेरे पास समय नहीं है, मेरे पास और भी बड़े बड़े काम हैं। यानी कि उसकी बात को, मोहन की बात साथ जो समस्या है, इसको एसएचओ अनसुना कर देते हैं। अब मोहन गरीब आदमी है, ये क्या करेगा? ये बाहर जाता है और इनके जो साथी हैं उनको बुला के लाता है। तो जब साथी लौट के आते हैं और एसएचओ के सामने बताते हैं उस समय की कहानी, उस इंसिडेंट की कहानी कि वाकई में सर मोहन के साथ अन्याय हुआ है, बहुत पिटाई हुई है इसकी और ये गरीब आदमी है, आपको इसकी बातों का संज्ञान लेना चाहिए। अब एसएचओ के ऊपर क्योंकि प्रेशर भी आ गया, गवाही गवाह देने के लिए भी लोग आ गए, गवाही देने के लिए लोग आ गए, और अब लगता है एसएचओ को कि अब मुझे मामला दर्ज करना चाहिए, क्योंकि मोहन ने पहले ही कहा था कि मैं एफआईआर दर्ज करवाना चाहता हूं। एफआईआर का मतलब होता है फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। इसके ये इसके पहले एक लिखित रिपोर्ट भी होती है, यानी एफआईआर भी हो सकती है, आप कुछ एप्लीकेशन लिख के भी दे सकते हैं, दोनों ही चीजें। लेकिन एफआईआर अगर दर्ज हो गई है तो पुलिस को इन्वेस्टिगेशन करना पड़ता है, इसको क्लोजिंग पे लाना पड़ता है, इसीलिए पुलिस हमेशा बचती है एफआईआर लिखने से। तो वो कहता है एसएचओ मोहन को, आप लिखित में हमें जो समस्या है वो दे दीजिए और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि कल सुबह हमारा एक हवलदार इस मामले का इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, इस मामले को समझने के लिए एक कांस्टेबल, हमारा एक हवलदार घटनास्थल पर पहुंचेगा और लोगों से बात करेगा और समझ-, समझने की कोशिश करेगा। उसके बाद इस बात को आगे ले जाया जाएगा कि क्या सही है क्या गलत है। ये पहले साहब जो एसएचओ थे, ये हमारे पहले अधिकारी थे जिनके बारे में हमने चर्चा की, यानी प्रशासनिक अधिकारी या हमारी सरकारी मशीन, मशीनरी में एक, एक सरकारी ऑफिशियल। अब क्योंकि जमीन की बात है, तो जैसे मैंने बताया कि ये जमीन, मान लीजिए रघु कहता है कि मेरी है, मोहन कहता है मेरा है, तो कैसे पता चलेगा किसकी है? इसके लिए कोई ना कोई तो रिकॉर्ड होना चाहिए, दस्तावेज होना चाहिए और इसके पीछे कुछ कानून भी होने चाहिए। तो जमीन की मेजरमेंट, इसको मापना, जैसे आप यहां देख रहे हैं, जमीन को मापना और इस जमीन का जिन जिन के पास जो जो जमीन है, चाहे लोगों के पास हो चाहे सरकार के पास हो, उसका लेखा जोखा रखना, ये पटवारी का काम है। तो ये हमारे दूसरे प्रशासनिक या प्रशासन में जो अधिकारी हैं जिनके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, वो साहब हैं पटवारी साहब। पटवारी साहब का काम मैंने जैसे आपको बताया, जमीन को मापना, जमीन के बारे में जानकारी रखना, उसे दर्ज करना सरकारी महकमे में, और इन्हें हम कहते हैं पटवारी। कई जगह इन्हें हम लेखपाल कहते हैं, कई जगह हमें इन्हें कानूनगो कहते हैं या कर्मचारी कहते हैं या विलेज ऑफिसर कहते हैं। तो कई तरीके के नाम हैं क्योंकि हमारे देश में काफी सारे स्टेट्स हैं, अलग-अलग तरीके से लोग उनको बुलाते हैं। काम इनका यही है कि जमीन के बारे में सारी जानकारी रखना बाकायदा रिकॉर्ड के साथ। लेकिन इन रिकॉर्ड्स को रखना ही नहीं है, इनको समय-समय पर अंतराल तक इनको अपडेट भी करना है, इनको नया रखना है। तो पटवारी एक गांव या एक से ज्यादा गांव के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं, यानी पटवारी के अंतर्गत एक या एक से अधिक गांव आ सकते हैं जिसकी वो यही लेखा जोखा रखने का काम करेंगे। अब पटवारी का पहला काम क्या बनता है, जब रघु और मोहन के जो आपस में एक विवाद हुआ तो पहली चीज ये आती है कि मापा जाए। अगर जमीन को माप लिया जाए तो पता चल जाएगा कि रघु की कितनी है, मोहन की कितनी है। तो इसके लिए पटवारी एक अलग-अलग तरीके, जैसे ये माप रहे हैं इंच टेप से, ऐसे ही पटवारी अपने साथ एक लोहे की चेन रखते हैं जिसको जरीब कहा जाता है।
अलग अलग मापने के तरीके हैं। तो इससे क्लियर हो जाएगा मापने से कि भाई किसका कितना लैंड है, किसका कितना लैंड नहीं है, किसने किसके ऊपर अन्याय किया है। इसके अलावा पटवारी, लेखपाल, कानूनगो जो जो भी हम नाम ले लें, इनका काम यह है कि ये रेवेन्यू कलेक्ट करते हैं। रेवेन्यू का मतलब होता है राजस्व। सरकार के खजाने में ये पैसा जाएगा तभी सरकार चलेगी। अब आप सोच रहे होंगे एसएचओ के पैसे कहां से आते हैं, उसको तनख्वाह कौन देता है, पटवारी को तनख्वाह कौन देता है? ये उसी कर से पैसे दिए जाते हैं जो हम एज ए टैक्स सरकार को देते हैं, जो रेवेन्यू सरकार हमसे लेती है। तो पटवारी रिस्पॉन्सिबल है, एक तो ये है कि जो जमीन है इसके कर, रेवेन्यू कर लेने के लिए। इसके अलावा जो यहां पर क्रॉप उगाई गई है, फसल उगाई गई है, क्रॉप कौन सी फसल उगाई गई है इसकी जानकारी भी पटवारी रखते हैं। और जैसे मैंने कहा कि पटवारी को बार-बार अपना अपडेट करना पड़ता है रिकॉर्ड। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ रबी की फसल होती है, हमारे यहाँ खरीफ की फसल होती है, तो हमारे जो किसान हैं वो अपनी फसलें बदलते रहते हैं। तो पटवारी का काम यह है कि उनके साथ चलना और वो सारी चीजें दर्ज करना। मान लीजिए मोहन अपने क्षेत्र में या अपने एरिया में एक कुआं खोद देता है, तो इसकी जानकारी भी वहां पर लैंड रिकॉर्ड्स में चढ़ेगी। अब मैं आपको वो दिखाता हूं जो जिससे हमारी सारी बात शुरू हुई है। यहां पर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, इस पे ध्यान रखिएगा, एक दो तीन। पहले मैं आपको ले जा रहा हूं पटवारी जी के पास क्या लैंड रिकॉर्ड है, पटना पटवारी जी क्या मेंटेन करते हैं। ये खसरा नंबर पांच है, इसमें बाकायदा बताया गया है कि ये कौन सा गांव है, किस जगह का है। जैसे मैंने अमरापुर बताया आपको, ये देखिए अमरापुरा। तो पहला जो है, अच्छा हेक्टेयर जो होता है सौ मीटर बाय सौ मीटर होता है, तो हेक्टेयर में नापा जाता है, मापा जाता है। तो पहली जो लैंड है वो मोहन की है। दूसरी जो लैंड है तीन हेक्टेयर है, मोहन के पास पॉइंट सेवन फाइव, इनके पास रघु के पास तीन हेक्टेयर। और मोहन ने सोयाबीन उगाया हुआ है पूरे पूरे क्षेत्र में, रघु ने सोयाबीन और वीट यानी गेहूं उगाया हुआ है दो दशमलव सात पांच एरिया में। तो जिस जो एरिया रघु ने नहीं कल्टीवेट किया वो है पॉइंट टू फाइव। रघु के पास एक वेल है, यानी यहां पर एक कुआं है जो काम कर रहा है।
इन दोनों के साथ यानी रघु से लगी हुई एक जमीन है जो मध्य प्रदेश सरकार की है, जो ग्रास लैंड, ग्रास लैंड है भी, उसमें कुछ कंस्ट्रक्शन नहीं है, ग्रास लैंड है। और यहां पर भी एक, एक कुआं है और ये जानवरों के ग्रेजिंग यानी चारे के काम में लोग, गांव के लोग चारे के लिए वहां पर जानवरों को लेके आते हैं। तो अब इसको आप देखिए, जो मैंने आपको बताया, ये जो पहला लैंड है ये मोहन का है, यहां कुछ भी नहीं है, पॉइंट सेवन फाइव इसका हेक्टेयर एरिया है। 3 हेक्टेयर का एरिया रघु के पास है और रघु के पास ये बाउंड्री बताई जा रही है और रघु के इस इलाके में एक वेल भी है, कुआं भी है, उसी से लगती हुई एक जमीन है जो सरकारी जमीन है और ये ग्रास लैंड है, राइट। ये बता रहे हैं कि पेड़ कहां कहां कैसे लगे हैं, ये बताया जा रहा है कि कौन सा कच्चा रोड है, कौन सा पक्का रोड है, इन, इनसे बताया जा रहा है। ये ट्रीज है, तो यहाँ लेजेंड में भी क्लियर बता दिया गया है कि कौन सी चीज कहाँ है, तो इसे समझने में आसानी होती है, कोई भी विवाद का निपटारा हो सकता है। अब पटवारी आप कहेंगे कि इतना रिस्पॉन्सिबल है, इनको इतने सारे काम करने पड़ते हैं, ऐसा भी तो हो सकता है कि पटवारी किसी, किसी जमींदार के साथ मिल जाए, किसी किसान के साथ मिल जाए और कुछ फेरबदल कर दें रिकॉर्ड्स में। ऐसा नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि पटवारी के ऊपर और भी सीनियर लोग हैं जो पटवारी के काम को सुपरवाइज करते हैं, निरीक्षण करते हैं। पहले मैं बताऊं कौन-कौन लोग होते हैं, इससे पहले बताऊं कि हमारा जो देश है उसमें 28 स्टेट्स मैंने बताया और हर एक स्टेट को फिर से डिस्ट्रिक्ट में डिवाइड किया गया है, फिर इन डिस्ट्रिक्ट को और सब डिवाइड किया गया है। इनको कहीं तहसील कहा जाता है, कहीं पे तालुका, तहसील या तालुका। अब जो हेड है यहां पर डिस्ट्रिक्ट का वो है डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर। इनके नीचे आते हैं डिस्ट्रिक्ट रेवेन्यू ऑफिसर, फिर रेवेन्यू डिविजनल ऑफिसर, फिर आते हैं तहसीलदार। ये सारे लोग जो भी पटवारी जी या और भी लोगों ने किया है, जैसे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर इन सब के काम का रिव्यू करता है या निरीक्षण करता है, यानी हर आदमी के ऊपर कोई ना कोई आदमी है जो उस काम को देखता है। और यहां आप आइए तहसीलदार का ऑफिस, जब आपके इलाके में जरूर तहसीलदार का ऑफिस होगा, तो तहसीलदार के ऑफिस में जमीन के जो डिस्प्यूट्स हैं, विवाद, उनको सुलझाया जाता है, सुना जाता है। और भी तहसीलदार के ऑफिस में काम होते हैं, जैसे मान लीजिए किसी को, जैसे रघु को ये प्रति चाहिए कि भाई हम, मुझे ये खसरा खतौनी निकालनी है, यानी रिकॉर्ड निकालना है। तो रिकॉर्ड निकालना और देना ये तहसीलदार ऑफिस का काम है। यहाँ पर किसान आके या कोई भी आदमी अपने जमीन का रिकॉर्ड निकाल सकता है, शहर क्षेत्र में भी होता है। दूसरा ये होता है कि कोई एससी है, एसटी है, ओबीसी है, या ये इनके सर्टिफिकेट भी यहाँ पर तहसीलदार ऑफिस में दिए जाते हैं। एक नया लॉ है, होता ये था पहले कि एक यहाँ पर परिवार का मुखिया है, आदमी है, और परिवार में एक औरत है, एग्जाम्पल दे रहा हूं, इनके तीन बच्चे हैं, ये बॉय है, ये बॉय है, ये गर्ल है, लड़का लड़का लड़की। होता ये था पहले कि जब अगर इनके पास मान लीजिए 20 बीघा जमीन है, अगर इनकी मृत्यु हो गई, सबकी मृत्यु होनी है, तो ये 20 बीघा जमीन 10 बीघा इनको मिल जाएगी एक लड़के को, 10 बीघा इनको मिल जाएगी। हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट 2005 का ये कहता है कि अब ऐसा नहीं चलेगा। जो एग्रीकल्चर लैंड है उसमें हिंदू महिला का भी पूरा, हिंदू में आप जैन सिख सब ले लीजिए, क्योंकि मुसलमानों में, मुस्लिम में ये व्यवस्था ऑलरेडी है, तो इसलिए इसको हिंदू सक्सेशन एक्ट कहते हैं, और वो शरिया से भी चलता है, यानी कि वहां व्यवस्थाएं हैं। यहां पर ऐसा है कि अब ऐसा होगा कि अगर इनका देहांत होता है, 2005 के बाद के बारे में बात कर रहा हूं, अगर अब ये ऐसा होता है तो 20 को 4 से डिवाइड करिए आप। क्यों? आप बोलेंगे 3 से डिवाइड क्यों नहीं कर रहे हैं? बताता हूं। ये कितना हो गया? 5 बीघा। 5 बीघा मिलेगा एक लड़के को, 5 बीघा दूसरे लड़के को, 5 ही बीघा मिलेगा लड़की को, और 5 ही बीघा मिलेगा मां को, राइट? यानी पहले ये होता था कि लड़कियों को और औरतों को, घर की औरतों को, विधवा को, और भी बहुत सारे इसमें टीयर्स हैं, उनको कुछ भी नहीं मिलता था। लेकिन आज ऐसा नहीं। एक एग्जांपल देता हूं, सुधा है। सुधा, ये दो गांव है, सुधा इस गांव की लड़की है, इसकी शादी यहां हुई है, लेकिन वो उसका जो उसके पिताजी के देहांत के बाद इस जमीन पे ये काम करने आती है, और इनकी माँ सुधा और उनकी माँ मदर, ये दोनों काम करते हैं यहाँ पे और अपना गुजर बसर करते हैं। अब हिंदू सक्सेशन एक्ट के बाद ये हो गया कि सुधा को पता है कि ये जो जमीन है इसमें मेरा हिस्सा है, माँ को भी पता है जमीन में मेरा हिस्सा है, तो अगर ये लड़के शादी करके आते हैं या लड़के खुद ही बदमाश निकलते हैं और घर की लड़कियों और औरतों को बाहर भगा देते हैं या इनके साथ कोई अन्याय करते हैं, इनकी बहुएं इनको बाहर भगा देती हैं, जो कि अमूमन हमारे व्यवस्था में होता रहता है, सोसाइटी में होता रहता है, अब इन्हें डरने की जरूरत नहीं।
सुधा की माँ कॉन्फिडेंटली काम कर सकती है, सुधा की जो बेटी है वो भी कॉन्फिडेंटली इस, क्योंकि उसे पता है कि इस जमीन में मेरा शेयर है। तो डॉटर, लड़कियां बराबरी, बिल्कुल बराबर मिलेगा उनको जो लड़कों को मिल रहा है, सेम शेयर, बिल्कुल वही शेयर मिलेगा जो लड़कों को मिलेगा। यही हिंदू सक्सेशन एक्ट है। इसने रेवोल्यूशन ला दिया है, क्योंकि हमारी जो सामाजिक व्यवस्था है उसका ताना बाना जो था वो अब चेंज हो गया है। अब औरत और मर्द में कोई विभेद नहीं। तो ये बात हुई इस चैप्टर की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।